हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। और लीजिए, सबसे पहले हमारी प्यारी सी पोती रिया से ही मिल लीजिए। ये जो रिया ने स्वेटर पहना हुआ है, ये मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही बनाया है और वीडियो में दिखाया भी था। तो कुछ बहनों के कमेंट्स थे कि इसे रिया को पहना कर दिखाइएगा। तो ये देखिए, आज रिया नया स्वेटर पहन के बहुत ज़्यादा खुश हो रही है, डांस कर रही है, अलग-अलग अपने पोज दे रही है। और वैसे अभी रिया को ये काफ़ी बड़ी है, क्योंकि रिया हमारी अभी ढाई साल की हुई है और ये मैंने तीन से पाँच साल तक के बच्चे को आ जाए इतना बनाया है। तो अभी ये है कि ढाई साल की तो हो गई है, फिर दो तीन साल अगर बच्चे को स्वेटर ना आए तो फिर इतनी मेहनत का कोई फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि ठंड तो थोड़े दिन ही होती है, फिर सर्दी चली जाती है, अगली सर्दी तक उसको रखना पड़ता है। इसीलिए बच्चों के जो स्वेटर वगैरह मैं बनाती हूँ ना, तो थोड़े से बड़े बनाती हूँ ताकि वो कम से कम तीन सर्दी उसको पहन ले। और ये देखिए, यहाँ पर रिया की मम्मी बोलने लगी कि स्वेटर को उतार दे, कल मामा के घर जाना है तो सुबह पहना के ले जाऊँगी, नहीं तो अब तू मैला कर देगी। तो कहने लगी अभी तो दादी मेरी वीडियो बनाएगी, अभी मेरी वीडियो नहीं बनी है, अभी नहीं निकालूंगी इसको। तो फिर देखिए डांस कर रही है। और ये हमारी बहू मंजू है, रिया की मम्मी, सासू माँ बैठी है, रिया को देख के काफ़ी खुश हो रही है। और यहाँ पर मेरी जेठानी, रिया की दादी, विशाल के पापा जी सब बैठे हुए हैं। और सच में बच्चों के साथ तो बड़े भी बच्चों ही जैसे बन जाते हैं एकदम, चाहे अपने शरीर में कितनी भी थकान क्यों ना हो, जब बच्चे इस तरह से मस्ती करते हैं ना, उनको देख के सारी तो थकान दूर हो जाती है और मन भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। छोटे बच्चे जब इस तरह की अटपटी हरकतें करते हैं ना, बड़े ही प्यारे लगते हैं। तो देख लीजिए हमारी प्यारी सी पोती रिया को स्वेटर कैसा लग रहा है। और ये तो सास बहू अपना खाना वाना बना के खा पी के तब आई हुई हैं। और ये है शाम लगभग सवा सात, साढ़े सात बजे का टाइम होगा। और ये जब आई तो मैं अपना वीडियो बना रही थी। और फिर इनके आने के बाद मैंने अपनी वीडियो को बीच में ही रोक दिया, थोड़ी सी वीडियो बाकी थी बनानी। फिर मैंने सोचा कि चलो अब थोड़ी सी देर इनके साथ बैठ जाती हूँ, बात कर लेती हूँ, फिर अपना रसोई का काम निपटाऊँगी, उसके बाद इस वीडियो को मैं कंप्लीट करूँगी, एडिट हो जाएगी। वैसे भी दो तीन पार्ट तो बनाने ही पड़ते हैं टोपी के, तो जहाँ दो पार्ट एडिट होंगे तीसरा भी हो जाएगा। तो इस वजह से वीडियो को तो मैंने बीच में ही रोक दिया था। फिर इस टाइम पे मैंने खाना बना के सबको खिला दिया है, बर्तन वगैरह साफ़ कर दिए हैं।
अभी एक बार रसोई को साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि मैं खाना वाना बनाने के बाद रात के टाइम भी रसोई को बिल्कुल अच्छे से साफ़ सुथरा कर देती हूँ, ताकि सुबह जब मैं उठूँ तो रसोई बिल्कुल साफ़ सुथरी मिले। उठते ही गर्म पानी करना है, चाय बनानी है, तो अगर साफ़ सुथरी रसोई होती है मन काफ़ी खुश हो जाता है। अगर रसोई में कुछ बिखरा पड़ा होता है तो सुबह उठते ही उसको देख के वैसे ही माथा ठनक जाता है। इसलिए मेरी तो ये आदत है, मैं रात का खाना बनाने के बाद अपनी रसोई को बिल्कुल साफ़ सुथरा करके सोती हूँ। और आज देखिए मैंने अपने बाल धोए थे और चोटी तो मैंने आज अभी तक भी नहीं बनाई है, क्योंकि टाइम ही नहीं मिला है। आज मैं नीटिंग के काम में इतना बिजी हो गई थी कि बस एक बार जब बालों में कंघी की थी, फिर सूख गए थे तो क्लिप लगा लिया था, लेकिन चोटी नहीं बनाई थी। अब तो सोते टाइम ही एक बार कंघी मोटी मोटी सी करूँगी, अच्छे से तो नहीं हो पाएगी क्योंकि रात को इतना मन नहीं होता है कि बालों को अच्छे से सुलझा लूँ। बस थोड़ी थोड़ी सी कंघी करके और चोटी बना लूँगी। बाकी कल देखूँगी नहा धो के सुबह, तब अपने बालों में थोड़ा बहुत तेल वगैरह लगा के कंघी कर लूँगी। आज मैंने तेल भी नहीं लगाया है, ऐसे ही बाल मेरे बिखरे पड़े हैं, क्लिप से बांध लिया था। और होता है जब मैं नीटिंग वगैरह करती हूँ ना तो मुझे थोड़ा सा ये हो जाता है कि दो चार सिलाइयाँ बना लूँगी, जब मैं उठूँगी तो इस काम को कर लूँगी। लेकिन आज फिर ऐसा मैं नीटिंग में बिजी हुई कि मुझे टाइम ही नहीं मिला। और अभी मैं सबको दूध डाल के दे देती हूँ, क्योंकि बाकी का तो सारा काम रसोई का कंप्लीट हो गया है, अभी सिर्फ दूध देना है। तो अनुज अभी तीन चार दिन से दूध पी रहा है, लेकिन उसको मैं सौंफ और इलायची कूट के दूध में उबाल के हल्का सा मीठा करके दे देती हूँ तो पी लेता है, नहीं तो काफ़ी दिनों से दूध नहीं पी रहा था, कई महीने हो गए थे इसको दूध पिए। फिर एक दिन मैंने इसको सौंफ और इलायची डाल के दूध दिया तो ये कहने लगा कि हाँ मुझे आज थोड़ा सा ठीक लग रहा है, ज़्यादा स्मेल नहीं आ रही है, इसको मैं पी लूँगा। तो इस वजह से अब मैं इसको सौंफ और इलायची वाला दूध दे देती हूँ तो ये पी लेता है। और विशाल के पापा जी हल्दी वाला दूध लेते हैं तो उसको मैं हल्दी वाला दूध बना के दे दूँगी। बाकी सबको दूध वगैरह पिला देती हूँ। तो आप सब भी आइए, सर्दी का मौसम है, गरम गरम दूध है, गुड़ के साथ तो दूध सर्दियों में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप सब भी आइए और दूध पी लीजिए। और अभी सबको दूध देने के बाद फिर मैं अपनी नीटिंग की वो वाली वीडियो पूरी करूँगी जिसको मैंने बीच में ही स्टॉप किया था, और उसको पूरा करने में कम से कम मुझे आधे घंटे का टाइम और लगेगा। और फिर वीडियो को बनाऊंगी तब तक ये सब अपना दूध पी लेंगे। तो जो इनके दूध के बर्तन होंगे फिर उनको भी मैं मांज के रख दूंगी, क्योंकि जूठे बर्तन छोड़कर मैं कभी भी नहीं सोती हूँ, क्योंकि जूठे बर्तन छोड़ के सोना बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं होती है। इसलिए हमेशा रात को सारे बर्तन साफ़ करके ही सोना चाहिए।
और ये है अगले दिन सुबह का टाइम। तो आप सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। बताइए कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सुबह की चाय बन गई है, आइए और चाय पी लीजिए। और सुबह सात बजे ही आज ठुक ठुक की आवाज़ शुरू हो गई थी, बस सारा दिन यही आवाज़ आती रहती है। और ये अभी सुबह साढ़े नौ बजे का टाइम है। मैं अपने बाकी के सब काम कंप्लीट करके नहा धो ली हूँ। कल मैंने बालों में तेल नहीं लगाया था, तो आज हल्का हल्का सा तेल लगा के और बाहर बालकनी में ही मैंने बालों में कंघी कर ली थी। अब बालों की चोटी बांध लेती हूँ और लंबे बालों की तो चोटी बन जाती है ना, तभी शरीर को आराम मिलता है, नहीं तो ये सारा दिन उलझते रहते हैं। और सच में मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ जिस दिन मेरे बाल खुले रह जाते हैं। और सर्दियों में ये होता है कि बाल धो तो लेते हैं लेकिन सूखने में बहुत टाइम लगता है। तो गर्मियों में ये होता है कि गर्मी में तो चाहे दो बार बाल धो लो, दो बार भी आराम से सूख जाते हैं। सर्दियों में तो कई कई दिन में बाल धोने पड़ते हैं, तब जाके काम चलता है। और अभी नहाना धोना भी हो गया है, सब्जी मैंने बना के रखी हुई है, सिर्फ आटा नहीं लगाया है, उसको मैंने परात में डाल के छोड़ दिया था कि बाद में लगा लूँगी। बाकी रसोई के जो मेरे काम है ना, आज मैंने पहले ही कंप्लीट कर दिए थे। तो जब सब काम सुबह सुबह कंप्लीट हो जाता है ना, सच में मन को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। और अभी नहाना धोना भी हो गया है, झाड़ू पोछे वाली इस टाइम पे आई हुई है, वो अपना साफ़ सफाई का काम कर रही है। और सच में जब से मैंने झाड़ू पोछे वाले को लगाया है ना, मुझे काफ़ी आराम मिल गया है, वरना इस काम में भी मैं सुबह सुबह भागती रहती थी। नीटिंग के लिए एक दो घंटे का जो टाइम मैं निकालती थी वो निकल ही नहीं पाता था, सारे काम में उलझ पुलझ सी हो गई थी। लेकिन अब जब से इसको लगाया है ना, तो मेरे शरीर को भी आराम मिल गया है और मुझे बुनाई करने के लिए भी टाइम अब अच्छे से मिल जाता है। और अभी जैसे पोचे वाली अपना काम कर रही थी, तो फिर अंदर वाले रूम में उसने पहले लगा दिया था, यहाँ पर मैंने पंखे चला दिए थे, सूख गया था। अभी वो बाहर हॉल में पोछा लगा रही थी, तो फिर मैंने सोचा कि मैं अभी बाहर नहीं जाती हूँ, वो रसोई वगैरह में पोछा लगाएगी, हॉल में लगाएगी, तो वहाँ पे अच्छे से सूख जाएगा, तब बाद में रसोई में जाऊँगी। आटा लगाना है, रोटी बनानी, सिर्फ इतना सा ही काम बचा हुआ है, बाकी का तो सारा मेरा पहले ही कंप्लीट हो गया है। तो अभी खाली बैठ के क्या करूँगी, कुछ देर अपना नीटिंग का काम कर लेती हूँ, थोड़ा बहुत बुनाई का काम होगा। तो मैंने अभी ये एक गले से शुरू होने वाला बेबी स्वेटर बनाना शुरू किया है। वीडियो भी इसकी मैंने बनानी शुरू कर दी है, क्योंकि कई दिन में ये स्वेटर तैयार होगा तो कई दिन में ही इसकी वीडियो कंप्लीट होगी। थोड़ा थोड़ा पार्ट बनता जाएगा तो थोड़ी थोड़ी वीडियो शूट होती चली जाएगी। तो कुछ मैंने ये रात को बनाया था, कुछ अभी बना लेती हूँ, जितनी भी सिलाइयाँ बनेंगी।
जब थोड़े फंदे होते हैं ना तो जल्दी जल्दी से सिलाइयाँ उतर जाती हैं, लेकिन अब तो इसमें काफ़ी सारे फंदे हो गए हैं। तो एक सिलाई को पूरा करने में ही काफ़ी टाइम लग जाता है। तो फिर मैंने सोचा कि खाली क्यों बैठना है, थोड़ी सी देर अपना बुनाई का काम कर लेती हूँ, तब तक फर्श अच्छे से सूख जाएगा। फिर आराम से अपना रसोई में जाऊँगी, आटा लगाऊँगी और खाना वगैरह बनाने की तैयारी कर लूँगी। और अभी रसोई में आने के बाद सबसे पहले तो मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया है और सब्ज़ी में धनिया नहीं डाला था, तो अभी मैं सब्ज़ी में धनिया काट के और डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने इसको धो के और रख दिया था, काट के नहीं रखा था। तो फिर मैंने सोचा कि अब सब्ज़ी पहले से ही बन के तैयार हो गई है तो कढ़ाई में ऐसे ही काट के मिला देती हूँ। और अब बना लेती हूँ रोटी। तो सुबह के खाने में आज पेठे की सब्ज़ी है, दही है और अभी रोटी बना देती हूँ। तो आप सब भी आ जाइए और गर्मा गर्म खाना खाने के लिए तैयार हो जाइए। और एक बहन का कई बार कमेंट्स आ चुका है कि आप छाइयों के लिए कोई पैक वगैरह या स्क्रब वगैरह बता दीजिए, कोई रेमेडी बता दीजिए। तो देखिए कई दिन से है ना मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब हो रही है, सर्दी खांसी हो गई है और कोई भी पैक बना के लगाने का मन बिल्कुल भी नहीं कर रहा है। थोड़ी सी तबीयत ठीक हो जाएगी तो मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। वैसे मैंने पहले भी कई बार घरेलू चीज़ें मैंने शेयर की हुई हैं जो मैं खुद यूज करती हूँ, जिनसे स्किन हमारी लूज भी नहीं होती है, चेहरे पर झाइयाँ भी नहीं होती हैं और जो एकदम नेचुरल होती हैं जिनको कोई भी यूज कर सकता है। एक दो दिन में थोड़ी सी मेरी तबीयत ठीक हो जाएगी तो मैं ज़रूर बताऊंगी, क्योंकि इस टाइम पे ना सर्दी खांसी होने की वजह से कुछ चीज़ें यूज करने का मन नहीं करता है। और ऐसी मेरी आदत है नहीं कि मैं वीडियो बनाने के लिए कोई भी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर दूं और उसे खुद यूज ना करूं, ऐसा नहीं होता है। जो चीज़ मैं अपने लिए यूज करती हूँ ना वही मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो ज़रूर आप सबके साथ मैं शेयर करूँगी। बस एक दो दिन में मेरी तबीयत ठीक हो जाएगी। तो खाना बन के हो गया है तैयार, तो आइए और सुबह का खाना खा लीजिए। और आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।